फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं आईआरएफसी की, यानी indian railway finance corporation limited की। कंपनी ने अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पेश कर दिया है। बहुत ही शानदार रिजल्ट है, आंकड़े बहुत ही जबरदस्त पॉजिटिव है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देख लो या क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, तो लगातार प्रदर्शन अच्छा बन रहा है। उसके बावजूद भी प्राइस नहीं बढ़ रही है। इसके पीछे वजह है लोगों के मन में बैठा हुआ बहुत बड़ा डर। उनको लगता है कि जब गवर्नमेंट अपनी होल्डिंग रिलीज करेगी तो क्या होगा, फिर इसकी प्राइस और गिर जाएगी, और इसी चक्कर में लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करने से डरते हैं। और ये नतीजा है कि अभी भी आईपीओ प्राइस से मिल रहा है। काफ़ी समय हो चुका है, आईपीओ आके लगभग साल के ऊपर हो गया, उसके बावजूद भी इसकी प्राइस नहीं बढ़ रही है, अभी भी आईपीओ प्राइस से नीचे। तो क्या इस मौके का हमें फ़ायदा उठाना चाहिए? बहुत सारी चौंकाने वाली बातें हैं जो आपको इस वीडियो के माध्यम से समझ में आएगी और आपको लगेगा कि वाकई में आपको इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको खोने को कुछ नहीं है, पाने को बहुत कुछ है। यहाँ पे कभी भी आपका इन्वेस्टमेंट डूबने की संभावना तो नहीं है, लेकिन कभी भी आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। एक सुरक्षित निवेश के तरीके, एक सेफ इन्वेस्टमेंट के तरीके पे आप इसको इन्वेस्टमेंट के लिए ले सकते हैं। तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से और रिजल्ट को भी डिस्कस करेंगे, पिछले रिजल्ट को भी उससे कंपेयर करेंगे। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले फ्राइडे के कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टॉक ओपन हुआ 23.15 पर, हाई बनाई 23.20 की, लो है 22.90 का और एंड में 23 पर क्लोजिंग दी है, जहां पे 0.65% की गिरावट देखने को मिली। तो इस गिरावट के पीछे जो असली वजह है वो बाजार में भयंकर गिरावट। जैसे कि आपने देखा ही होगा सेंसेक्स में बहुत बड़ी गिरावट हुई, करीब 773 पॉइंट की गिरावट हुई। सेंसेक्स फिलहाल 58,152 पर आ चुका है, 1.31% गिर चुका है। तो ये गिरावट जो उसके पीछे तीन वजह बनी, एक तो अमेरिका में जो महंगाई दर है वो 40 साल के उच्च स्तर पर पहुंच गई है, बहुत ही ज़बरदस्त शॉकिंग न्यूज है ये। साथ में जो रसिया और यूक्रेन का मामला है लगातार वो युद्ध की तरफ बढ़ रहा है, कभी भी युद्ध हो सकता है तो फिर मामला बिगड़ सकता है, इसका भी ज़्यादा असर हो रहा है। और अपनी जो क्रेडिट पॉलिसी जो घोषित हुई है उसमें किसी भी तरह से जो चेंजेस देखने को नहीं मिले, जबकि लोगों को आशा थी कि इस बार हमें राहत मिल सकती है कोविड की वजह से, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, तो उसका भी निगेटिव इफेक्ट देखने को मिला बाजार पे और इस वजह से बाजार में हमें गिरावट देखने को मिली। लेकिन इस गिरावट का फ़ायदा हमें आईआरएफसी जैसे स्टॉक में उठाना चाहिए, जहां पे हमें इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचना चाहिए। और ये क्यों कह रहा हूँ, ये पूरा वीडियो देखो, आपको भी समझ में आ जाएगा। लेकिन इससे पहले एक बार वॉल्यूम को एनालिस कर लेते हैं। तो पिछले एक महीने पहले इसका 98 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, वन वीक पहले 79 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, गुरुवार को 1 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था और फ्राइडे को 100 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ। अब फ्रेंड्स, सबसे जो बड़ी बात यह है कि कंपनी की परफॉर्मेंस अगर देखें तो 20.80 इसका 52 वीक का लो है, 26.70 52 वीक हाई है। फिलहाल स्टॉक 22.95 पर, यानी ऊपर के लेवल से भी करीब तीन से चार रुपये नीचे आपको स्टॉक मिल रहा है। और ये जो काफ़ी नीचे प्राइस है, इस समय इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं क्योंकि कभी भी यहाँ पे तेज़ी बन सकती है। परंतु जो डर है वो मैंने आपको आगे भी व्यक्त किया, लोगों को लगता है कि जब गवर्नमेंट की यहाँ पे बहुत बड़ी होल्डिंग अगर वो रिलीज होगी तो क्या होगा, इसी डर ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने से लोगों को रोक के रखा हुआ है। लेकिन वाकई में ये प्योर गोल्ड है, यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना ही चाहिए। अब कंपनी ने जो अपने रिजल्ट के आंकड़े पेश किए बहुत ही बेहतरीन है। अब टोटल इनकम कंपनी की देखें तो इस बार करीब fifty thousand nine hundred seventy one point five one million निकल कर आई है, जबकि पिछले क्वार्टर में ये forty six thousand nine hundred million थी और पिछले साल सेम क्वार्टर में देखें तो ये thirty nine thousand three hundred twenty four million थी। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस देख लो या ईयर ऑन बेसिस देख लो तो इनकम में अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है। कंपनी के खर्च को अगर देखें तो इस बार thirty five thousand thirty two million रहा है, जबकि पिछले क्वार्टर में ये thirty one thousand eight hundred eighty five million था और पिछले साल सेम क्वार्टर में ये twenty eight thousand eight hundred fifty seven million था। तो खर्च में भी बढ़ोतरी हुई है, तो जैसे इनकम में बढ़ोतरी होती है तो सीधा है लाजमी के खर्च में भी बढ़ोतरी होती है। अब हम देखें अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो fifteen thousand nine hundred thirty nine million निकल कर आया है, जबकि पिछली बार ये क्वार्टर में 15,014 मिलियन था और पिछले साल सेम क्वार्टर में ये 10,416 मिलियन था। तो सारे आंकड़े मिलियन में है। और अब अगर बात करें हम करोड़ों के हिसाब से जो आसान भाषा में समझने के लिए, टोटल जो सेल्स है वो 5,095.96 करोड़ रुपीज़ रहा है दिसंबर में, जिसमें 29.59% की हमें बढ़त देखने को मिली है पिछले साल से। पिछले साल सेम क्वार्टर में ये इनकी टोटल सेल थी वो 3,932.39 करोड़ रुपीज़ थी 2020 में, तो करीब 29% की अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है। अब कंपनी की नेट प्रॉफिट जो निकल कर आई है वो करोड़ के हिसाब से 1593.91 करोड़ रुपीज़ है इस दिसंबर में, जहाँ पे 52.27% की शानदार बढ़त देखने को मिली है पिछले साल सेम क्वार्टर से। पिछले साल सेम क्वार्टर में इनकी टोटल इनकम 1046.74 करोड़ रुपीज़ थी, तो ज़बरदस्त बढ़ोतरी है। और E B I T D A देखें तो करीब 5088.34 करोड़ रुपीज़ निकल कर आया दिसंबर में, जहाँ पे 29.64% की अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है पिछले साल सेम क्वार्टर से। पिछले साल सेम क्वार्टर में ये 3925.10 करोड़ रुपीज़ था। और ई पी एस भी अच्छा खासा इंक्रीज हुआ है, यानी 1.22 रहा है 2021 में, जबकि पिछले साल ये 0.80 था। तो ई पी एस में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी है और हर तरह से रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन है, आंकड़े बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। अगर हम इनके रिवेन्यू को डिस्कस करें तो सितंबर 2020 में 7,383 करोड़ रुपीज़ का था। दिसंबर में काफ़ी कमी आई थी, 2020 में 3,932 करोड़ रुपीज़ का हुआ था, लेकिन मार्च में अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई, 8,387 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू मिला कंपनी को। जून 2021 में 4,582 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू हुआ और सितंबर 2021 में 4,690 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू हुआ। तो अच्छी खासी रिवेन्यू में बढ़ोतरी हुई है। बात अगर प्रॉफिट की करें तो सितंबर 2020 में 1887 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट था। दिसंबर में काफ़ी कमी आई 1047 करोड़ रुपीज़ का ही प्रॉफिट हुआ, लेकिन मार्च में फिर अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई 2529 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट मिला कंपनी को। जून 2021 में 1502 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट और सितंबर 2021 में 1501 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट, लेकिन इस बार हुआ है 1593 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट। तो पिछले दिसंबर से अच्छी खासी बढ़ोतरी है और सितंबर के हिसाब से भी अच्छी खासी बढ़ोतरी है। ओवरऑल कंपनी ने बेहतर रिजल्ट पेश किया है। कंपनी के अगर नेटवर्थ को देखें तो लगातार बढ़ रहा है। सितंबर 2020 में thirty one thousand six hundred eighty seven crore rupees का नेटवर्थ था, दिसंबर में बढ़ के thirty two thousand seven hundred thirty four crore rupees हो गया। मार्च दो हज़ार इक्कीस में thirty five thousand nine hundred thirteen crore rupees तक पहुँच गया नेटवर्थ। जून आते आते thirty seven thousand four hundred sixteen crore rupees तक इनका नेटवर्थ पहुँच गया और सितंबर दो हज़ार इक्कीस में thirty eight thousand nine hundred seventeen crore rupees का नेटवर्थ हो गया। तो लगातार कंपनी का नेटवर्थ बढ़ रहा है, जो इशारा है कि कंपनी आगे बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रही है और ये आने वाले समय में एक बहुत तेज़ी से हमारी प्राइस को भी बढ़ा सकती है। यहाँ पे जो सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है इसका, मैं एक कहता हूँ कि यहाँ पे लोगों को एक तरह से फंसाया जा रहा है कि यहाँ पे कोई निवेश नहीं कर रहा है, सिर्फ जनरल पब्लिक को फंसाया जा रहा है, तो ये बिल्कुल गलत बात है। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट सारे लोग कर रहे हैं, चाहे वो एफआई हो, बड़े फंड हाउस हो या म्यूचुअल फंड हो, सबकी होल्डिंग लगातार बढ़ रही है और ये इशारा है कि स्टॉक कभी भी तेज़ी से आगे बढ़ सकता है, क्योंकि आपको पता ही होगा जनरल पब्लिक को फंसाया जा सकता है, लेकिन बड़े फंड हाउस कभी भी नहीं फंसेंगे। उनको बहुत ज़्यादा बारीकी नज़र से वो बाजार को पहचानते हैं। एफआई की भी बहुत ज़्यादा पारखी नज़र है, वो कभी भी ऐसे स्टॉक में दाव नहीं लगाएंगे जहाँ पे उनको प्रॉफिट न मिले। तो अगर उनका दाव बढ़ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे कुछ अलग है, जो पूरा मामला दिखाया जा रहा है वो कुछ और है, अंदर से मामला कुछ और है। यहाँ पे अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न को डिस्कस करें तो प्रमोटर की होल्डिंग यानी सरकार की होल्डिंग यहाँ पे 86.36% की होल्डिंग है, जो तीन क्वार्टर से अनचेंज है। और इसी आंकड़े को देख के, इसी को दिखा दिखा के डराया जाता है जनरल पब्लिक को कि जब सरकार अपनी होल्डिंग कम करेगी तो यहाँ पे बड़ी गिरावट हो जाएगी। अब कोई भी गिरवी शेयर नहीं है, सबसे अच्छी बात है। बात करें अगर एफआई की तो 0.86% की होल्डिंग जून में थी, सितंबर में उन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ा के 1.06% कर लिया और दिसंबर क्वार्टर में उनकी होल्डिंग 1.09% हो गई है। इस आंकड़े पे आपको ज़्यादा गौर करना है। लगातार एफआई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहे हैं, अगर उनको भरोसा नहीं होता स्टॉक पे तो क्यों अपनी होल्डिंग बढ़ाते हैं, इसका मतलब स्टॉक आगे जाके कमाल करेगा। बात करें हमारे बड़े फंड हाउस की तो 3.75% की होल्डिंग जून में थी, सितंबर में तो हमने होल्डिंग को अपना कम किया, 3.19 किया, लेकिन दिसंबर में फिर से उन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ा दिया है, 3.20% कर लिया है। तो डीआई ने भी अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। बात करें अगर म्यूचुअल फंड की तो 2.62% की होल्डिंग जून में थी, 2.08 हुई फिलहाल सितंबर में, फिलहाल 2.04% की होल्डिंग है। तो म्यूचुअल फंड की थोड़ी थोड़ी सी होल्डिंग घटी है, बाकी ओवरऑल उनका भी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है। अदर्स की बात करें जहाँ पे जनरल पब्लिक आती है तो 9.03% होल्डिंग जून में थी, सितंबर में थ्री नाइन हुई, लेकिन दिसंबर में उनकी होल्डिंग घटी है, यानी जनरल पब्लिक ने अपनी होल्डिंग को कम किया, nine point three five percent कर लिया है। तो ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है ये इशारा कर रहा है कि ये स्टॉक में बहुत जल्द बड़ी तेजी आ सकती है। और जिस तरह से कंपनी ने अपनी अनाउंसमेंट की है, जिस तरह से रिजल्ट डिक्लेयर किया, बहुत ही शानदार है। इस बार डिविडेंड हमें देखने को नहीं मिला, कंपनी की तरफ से कोई भी कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट नहीं की गई है, यानी कंपनी ने कोई भी डिविडेंड की घोषणा नहीं की है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी डिविडेंड नहीं देगी। आने वाले क्वार्टर फोर में हमें डिविडेंड देखने को मिल सकता है। कंपनी लगातार डिविडेंड दे रही है, प्रॉफिट में हमें पार्टनर बना रही है, अगली बार डिविडेंड मिल जाएगा जरूर। और कंपनी आने वाले समय में आपको अच्छा खासा रिटर्न देगी। यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि बाजार में बड़ी गिरावट भी अगर होती है तो आपका इन्वेस्टमेंट यहाँ पे सुरक्षित रहेगा और ये सोच के ही आप निवेश कर लें। आने वाले पाँच साल में डेफिनेटली स्टॉक मुझे लगता है ये फाइव हंड्रेड को टच कर सकता है। काफ़ी अच्छा स्टॉक है। कंपनी का कामकाज देखो बहुत ही शानदार है। कंपनी रेलवे को फाइनेंस करती है, विदेशों से और इंडिया से बड़े फंड हाउस से फंड लेके रेलवे को देती है, जहाँ पे इनके एनपीए बनने की कोई संभावना नहीं है। तो ऐसे में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, आपका इन्वेस्टमेंट डूबने की भी कोई संभावना नहीं है। ये बहुत ही अच्छा स्टॉक है और मैंने आपको लगातार सजेस्ट किया है, चाहे भले इसकी प्राइस ना बढ़े, परंतु ये आने वाले समय में आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है। इसमें आप इन्वेस्टमेंट करें, ये रिजल्ट भी इशारा कर रहा है कि कंपनी प्रगति के पथ पर आगे बढ़ रही है, तो निवेश करें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस एक बार ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।